हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco M6 Android mobile phone में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कभी भी call करते हैं तो call karne पे आपके मोबाइल फ़ोन की जो डिस्प्ले होती है ऑफ हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन से call karne पर कॉल call karne पर फ़ोन की डिस्प्ले अगर ऑफ हो जाती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, ठीक है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा ये वाला, इस पेज में आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जस्ट सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रिबूट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से आप दबा के रखेंगे तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इस छोटे से पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे आपको टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे आपको टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा, इसमें आपको स्टोरेज पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको पहले तो क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये क्लियर कैच का पेज आएगा, इसे ओके करना है। तो आपका ये जो कैच के सामने वाला डेटा है ये आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको दोबारा क्लियर डेटा पे टैप करना है, तो आपका ये डिलीट ऑल डेटा का पेज आएगा, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है, तो आपका ये <coughs> यूजर डेटा यूजर डेटा के सामने वाला डेटा भी आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है इसे आपको रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन के फ़ोन में जो call karne पर display off हो जाती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि मोबाइल फ़ोन का आपको ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो इससे हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ छोटी मोटी कमियाँ आने लगती हैं। तो फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर अबाउट फ़ोन के सामने इस तरीके का ये अपडेट का बटन अगर दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन में जो call karne पर display off हो जाती है ना, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन शो हो जाएगा इस तरीके से। फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे नीचे की साइड ये इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो call karne पर display off हो जाती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन में जो call karne पर display off हो जाती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको अभी तक इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।